Welcome to class 9 वाला तो आज का जो वीडियो है आप सभी class 9 के strengths के लिए बहुत ज़्यादा important है और असा करते हैं आप सभी strengths का half-rail exam बहुत ही अच्छा गया होगा अगर अच्छा नहीं गया है तो आप हमने comment करके बताएं आपके final exam का date, कि आखिर हम लोग का class 9th का annual exam कब होगा, हमारा final exam कब होगा, क्योंकि अगर आपका thirdly exam खराब हुआ हो, तो आप सोच रहोंगे, आपके दिमाग में आ रहा होगा, कि हम लोग अपने annual exam में बहुत अच्छा करेंगे, तो सही बात है, अगर आपका thirdly disturb हुआ है, खराब हुआ है, आपको लगार उसमें आपके number कमाएंगे, तो आप अभी से अपने final exam की preparation को start कर दें, क्योंकि अगर आप अभी से अपनी preparation start नहीं करेंगे, तो last में आप चाहकर भी अपने annual exams में, अपने final exam में अच्छा number score नहीं कर पाओगे, क्योंकि उसका सबसे बड़ा reason है, wide syllabus, आपका full question आता है, full syllabus आता है, जितरे भी chapters आपके दिये गए, सभी chapters आपके annual exam में आते हैं, ठीक है, तो अभी से आप तेहरी अपनी start कर लो, थोड़ा भी अपरवाई ना करें आप, थोड़ा भी time pass ना करें, थोड़ी भी अपरवाई ना करें, अभी से अपनी preparation को start कर लें, साथी साथ कल के दिन मैंने एक video post किया है, जिसका link आपको video के description में दिया गया है, उसको जाके आपको एक बार देख लें, उसमें आप सभी को बताया गया है, कि आप ऐसी क्या कुछ गल्तिया करते हैं, जिसके वैसे आपके half early में number आपके खराब आजाते हैं, आपको class 9 का half early exam, अच्छा नहीं हो पाता है, तो उस video का आप देख लें, ताकि in future आप अपने annual exam में, अपने final exams में उन गल्तियों को दुबारा repeat ना करें, क्योंकि आप उन गल्तिया करते रहेंगे, तो कुछ भी कर लो, आपका final exam भी खराभी होगा, विकार ही होगा, ठीक है, तो आप पहले उस video को देख लें, जिसका link आपको विडियो को description में दिया गया है, ताकि आपको पता चल सके, कि आपको क्या कुछ ऐसी गल्तिया हैं, जो दुबारा आपको repeat नहीं करनी हैं, तो अब आपको मैं बताने वाला हूँ, जिसको मैं जानते हैं, PT3 के नाम से, यह आपका एक unit test होता है, class test होता है, जो आपके January या फिर December के last में conduct होगा, तो इस test को आप पहले तक बाद सिरियस देंगे, क्योंकि अगर आप अपने annual exam में अच्छा माक्स स्कोर करना चाहते हैं, कहीं न कहीं आपका ये trial है, इसमें आप अच्छा नंबर लेके आएं, अच्छा माक्स स्कोर करें, जो आपका class 9 का final exam है, final exam है, या फिर जो इसको हम लोग annual exam के नाम से भी जानते हैं, या जो आपका exam है, या 15th February के बाद से कभी भी आपका school conduct कर सकता है, क्योंकि इसके just बाद, class 9 के just बाद आपका जो अगला class है class 10 होता है, और उसमें सभी बच्चों को board exam देना होता है, तो school से भी चाहता है, कि हम class 10 की पढ़ाई, class 10 का syllabus बहुत जनली start करें, March के starting में start कर लें, और फिर March के end होते होते हम start कर दें, तो बहुत सारे schools आपका exam class 7, 8 से पहले ही class 9 के exam conduct कर देते हैं, अधिकतर schools मैं ऐसा देखा गया है, कि class 9 और class 11 यह दो class का exam बोलों पहले ले लेते हैं, बाकि जो class बचे होते हैं, class 6, 7, 8 इनका exam बोलों अपना आराम से March में conduct करते हैं, तो आप अपनी preparation अभी से start कर लें, 100% आपका exam 15 February के आसपास start हो जाएगा, सती अगर आपको हमोजे कुछ help चाहिए, कि क्या कुछ chapters आपको पढ़ाया जाएं, जो आपके annual exams में आने वाले हैं, जो भी आपको school में पढ़ाया नहीं गया है, आप हमें comment करके बताया हैं, उस सभी chapters का detailed solution, detailed explanation आप सभी को provide किया जाएगा, Thank you.